तो इस वक्त की बड़ी खबर, Chandrayaan-3 का सफल प्रक्षेपण हो गया है और साथ ही आपको बता दें कि पृथ्वी की कक्षा में पहुंच गया है और 40 दिन बाद ये चांद पर उतरेगा, तो अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। हमारे साथ खास मेहमान बने हुए हैं। त्यागी साहब, आपसे जरा हम समझना चाहेंगे कि चांद में प्लॉट्स की बात हो रही थी, वहां पर <laughs> जीवन पॉसिबल हो पाएगा, ये होगा, तो अब किस तरह से देखें कि जब ये चांद पर उतरेगा तो उसके बाद कैसे देखें इसको, फ्यूचरिस्टिक अगर हम बात करें तो।
देखिए, ये ये जो चांद पे प्लॉट वाला है, ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन फ्रॉड, साइबर क्राइम का पूरा जो एक सेल बना हुआ है वो इसी तरीके के लोगों को पकड़ने के लिए बना हुआ है। सो दिस इज़, ये इस तरह की बात में तो बिल्कुल ना जाए, क्योंकि मैंने एक न्यूज़ में देखा था कि एक न्यूली वेडेड कपल ने अपनी वाइफ को गिफ्ट किया था चांद पे प्लॉट। तो ये तो बिल्कुल बेकार बात है अभी, क्योंकि अभी ऐसी कोई पॉसिबिलिटी है नहीं, आ, क्योंकि चांद जो है वहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं है, तो आपको सारा आ, जो हम जिस माहौल में रहते हैं वो आर्टिफिशियली वहाँ क्रिएट करना पड़ेगा। अभी तो ये बहुत दूर की कौड़ी दिखती है। अभी चांद पे पहुंचने के लिए और वापस आने के लिए वो टेक्नोलॉजी आपके पास होनी चाहिए जो कि आज की तारीख में बड़ी एक्सपेंसिव है। इसीलिए देखा आपने रशिया और अमेरिका ने अपने सारे जो मिशंस थे वो 10-15 सालों के लिए बिल्कुल ही अबेंडन कर दिए थे।
जी
तो क्योंकि आप यहाँ पे लिविंग लोगों की बात कर रहे हैं, उनका वहाँ जाना और उनको सेफली वापस लाना। हमारा जो गगनयान है उसमें भी आप देख रहे हैं कि ये कोशिश हो रही है कि जो जो उसमें मॉड्यूल होगा जिसमें हम लोग बैठकर जाएंगे वो कितना सेफ और उसकी सेफ्टी का और ये सारा, तो वो अभी एक बहुत दूर की बात है।
बिल्कुल।
यस, दूसरी बात ये है कि पानी अगर वहाँ मिल जाता है तो एक जो एनर्जी है कि जो बात है जो अभी पीयूष भी बता रहे थे कि हमें सारी जो दारोमदार है वो है एनर्जी का, क्योंकि आपको फ्यूल बहुत लेके जाना पड़ता है।
जी।
तो वहाँ पे अगर पानी हमें मिल जाता है तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो, दोनों में उसको अलग बना के फ्यूल जो है वो क्रिएट किया जा सकता है।
जी।
और साउथ पोल एक ऐसी आइडियल लोकेशन है जो इंटरप्लेनेटरी मिशंस के लिए बड़ी आइडियल है।
जी।
तो वहाँ पे एक स्पेस स्टेशन बन जाएगा, ह्यूमन सेटलमेंट का एक छोटा सा यूनिट, और तो वहाँ से आप जो मार्स पे और वीनस पे अपने मिशन भेज सकेंगे। उनको यहाँ से सारा फ्यूल लेके जाने की ज़रूरत नहीं होगी। रिफ्यूलिंग स्टेशन जो है वो एक तरीके से मून पे बनाया जा सकता है। बट ये सारी
बिल्कुल, तो थोड़ा थोड़ा वक्त का इंतजार करना होगा और जैसे जैसे वक्त बीतेगा तो उसकी परतें और खुलेंगी। हमारे साथ खास मेहमान बने हुए हैं, हम तस्वीरें लगातार आपको ये भी दिखा रहे हैं कि प्रधानमंत्री पेरिस में हैं, जहां बेस्टिल डे परेड में वो शामिल हुए, फ्रेंच प्रेसिडेंट के साथ वो मुलाकात कर रहे हैं, उन्हें हाईएस्ट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। वो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं और हमारे साथ हमारे South India bureau chief T Raghavan भी जुड़ेंगे। राघवन इसरो के कमांड सेंटर में ही मौजूद हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।